नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, इस समय हम हैं Indian Navy की ऑफिशियल वेबसाइट पे और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Navy में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया बेसिस पे भर्ती है, मतलब आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड करके दिखाऊंगा। तो बिल्कुल फेक वीडियो ये बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ओरिजिनल वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हम इस भर्ती से रिलेटेड आपको एक एक जानकारी देने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको ये बता दें दोस्तों कि ये जो भर्ती है वो टेंथ क्लास पास के लिए है। अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। नंबर दो, ये भर्ती ऑल इंडिया है, आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। नंबर तीन, ये जो भर्ती है दोस्तों वो हेडक्वार्टर साउदर्न नेवल कमांड में है, कोची में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अभी हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके दिखाएंगे और इस भर्ती से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं हम उनको आपको बताएंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ, recruitment of civilian personnel boat crew in Indian Navy 2020 at headquarter SNC, मतलब साउदर्न नेवल कमांड कोची, ठीक है। तो इसको हम आपको अभी डाउनलोड करके दिखाएंगे। तो ये देखिए, हमने इस पर दोस्तों क्लिक कर दिया, उसके बाद में ये जो नोटिस है वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ये वो नोटिस है दोस्तों और यहाँ पर ये वैकेंसीज की डिटेल दी गई है। तो ये है दोस्तों एज एंड एसेंशियल क्वालिफिकेशन। ये दोस्तों बिल्कुल परमानेंट बेसिस पे जॉब है, यहाँ पर आपको कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो पोस्ट है आपकी वो है इंजन ड्राइवर सेकंड की। तो इंजन ड्राइवर सेकंड के लिए आपके लिए जो एज होगी आपकी वो आपकी 18 से 25 साल होना अनिवार्य है। अगर आपकी एज 18 से 25 साल के बीच में है और आप टेंथ पास हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में सेकंड है दोस्तों इंजन ड्राइवर की। तो इंजन ड्राइवर ये सेकंड है और ये इंजन ड्राइवर है, ठीक है। तो इसकी भी दोस्तों एज लिमिट 18 से 25 साल है और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो भी टेंथ पास है। अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट दोस्तों है ग्रीसर की। तो ग्रीसर की पोस्ट है आपकी, इसके लिए भी आपकी जो एज लिमिट होगी वो 18 से 25 साल होगी और अगर आपने टेंथ पास किया हुआ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ग्रीसर के लिए आपके पास में एक सर्टिफिकेट होना जरूरी है, certificate of having completed pre sea training course. तो आपके पास में प्री सी ट्रेनिंग कोर्स का सर्टिफिकेट भी होना जरूरी है, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों को पोस्ट की बात। यहाँ पर engine driver, second engine driver, first and greaser की वैकेंसीज हैं जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद में दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एज रिलैक्सेशन। तो एस, एस टी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर पाँच साल की एज रिलैक्सेशन होगी, ठीक है, और ई एस एम के लिए आपकी तीन साल की। तो इसी तरह से ये एज, एज रिलैक्सेशन दी गई है दोस्तों। पर्सनल डिसेबिलिटीज़ का ये है जो आपके लिए दस साल के लिए और पंद्रह साल के लिए आपको एज लिमिट में रिलैक्सेशन दी जा रही है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं ये स्कीम ऑफ रिटन एग्जामिनेशन, ठीक है। तो आपका जो रिटन एग्जामिनेशन में दोस्तों क्वेश्चंस आएंगे वो आएंगे general intelligence, common reasoning and numerical aptitude के बीस मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, जनरल इंग्लिश के बीस मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के दस मार्क्स के और awareness in relevant trade oblique field में पचास। मतलब आप जिस ट्रेड के लिए अप्लाई करेंगे उस ट्रेड और फील्ड से आपसे रिलेटेड पचास क्वेश्चन आएंगे। टोटल दोस्तों सौ क्वेश्चन होंगे। लेकिन दोस्तों आपके लिए इन तीनों भर्तियों में अप्लाई करने के लिए आपके पास में एक जो क्वालिफिकेशन है वो ज़रूर होनी चाहिए, वरना आपका रिटन एग्जाम पास होने के बाद में भी आप अगर स्किल टेस्ट होगा तो आप उसमें फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो वो है दोस्तों स्विमिंग। ये बहुत ही बड़ा पॉइंट है दोस्तों। इस भर्ती में आपको अप्लाई करने के लिए स्विमिंग आना जरूरी है। स्विमिंग का आपका टेस्ट होगा पचास मीटर का, जो कि आपको दो मिनट तीस सेकंड में पूरा करना होगा, ठीक है। तो अगर आपको स्विमिंग नहीं आती है तो स्विमिंग सीख लीजिए, तभी इसमें अप्लाई आपको करना है। उसके बाद में दोस्तों ये how to apply है, यहाँ पर किस तरह से अप्लाई करना है अगर आपके लिए नहीं पता है तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आपके लिए दोस्तों जो ये फॉर्म भर के भेजना है वो भेजना कहाँ पर है, ठीक है। ये भर्ती ऑफलाइन होगी तो ये फॉर्म आपको भेजना होगा the flag officer commanding in chief, ठीक है, for staff officers civilian recruitment cell, headquarter southern naval command Kochi. इनका पिन कोड होगा six eight two double zero four along with the following. मतलब आपके लिए एप्लीकेशन को जहां भेजना है किस किस के साथ में, ये डॉक्यूमेंट्स के साथ में। आपके पास में two additional passport size photos for admit card and exit card self attested on the reverse side and full name written.
तो आपको दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भेजने हैं सेल्फ अटेस्टेड, ठीक है, जो कि आपके एडमिट कार्ड और एग्जिट कार्ड के लिए आपको यूज़ किए जाएंगे और रिवर्स साइड पे आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए और फुल नेम लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। नंबर दो है self attested copies of certificate of relevant education qualification and self attested copies of higher education qualification if any. तो अगर आपके पास में कुछ हायर एजुकेशन है तो उसके और आपके जो टेंथ क्लास की मार्कशीट है उसको आपको दो दो कॉपी भेजनी है दोस्तों, वो भी सेल्फ अटेस्टेड। उसके बाद में है दोस्तों self attested copies of proof of date of birth, मतलब आपको जो डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ होगा उसकी भी आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भेजनी है, ठीक है। एसटी कैंडिडेट्स के लिए आपके लिए आपका जाति प्रमाण पत्र भेजना होगा। इसी तरह से काफ़ी मेन मेन जो थी वो मैं आपके लिए बता चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये भी एक अच्छा पॉइंट है। ये एप्लीकेशन आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको जाना है दोस्तों Indian Navy के ऑफिशियल वेबसाइट पे W W W dot Indus sorry Indian navy dot N I C dot in पे। उसके बाद में आपको पर्सनल पे जाना है, उसके बाद में सिविलियन पेज पे जाना है, जहाँ पर आपके लिए इस भर्ती की एप्लीकेशन मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आप इस भर्ती में कब तक अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ये दोस्तों भर्ती केवल यहीं पर नहीं, इस भर्ती की डिटेल जो आपको है वो जागरण जॉब एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में भी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन मैं आपके लिए यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट से बता रहा हूँ, तो जिससे क्या है आपको विश्वास हो जाए कि ये अच्छी भर्ती है, ये कोई फेक भर्ती नहीं है, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी वीडियो में कुछ और भी है, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें। अभी ये देख लीजिए दोस्तों लास्ट डेट ऑफ सबमिशन, ठीक है। तो last date of submission, last date of receipt of application is 21 days from the date of publication of advertisement in newspaper and the last date for receipt of application from the candidates residing at Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, ये जो स्टेट है इनकी 28 दिन, ठीक है। अब आपकी 21 दिन और 28 दिन कब से पूरे हो रहे हैं वो मैं आपके लिए दिखाऊंगा जागरण जोश पे ले जाके, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी जो लास्ट डेट है वो है 21 दिन जिनके लिए ऑथराइज हैं उनके लिए 4 सितंबर 2020 है, और जिनको 28 दिन ऑथराइज हैं, ठीक है, उनके लिए 7 दिन और जोड़ दीजिए, मतलब उनके लिए 11 सितंबर 2020 और आपके लिए 4 सितंबर 2020। ये देखिए दोस्तों Indian navy civilian recruitment 2020 for greaser and engine driver post at southern naval command Kochi. तो आपको 4 सितंबर तक आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको भेजना होगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे वैकेंसीज की। तो वैकेंसीज में आप देखेंगे यहाँ पर government of India ministry of defence की तरफ से ये ऑफिशियल नोटिस निकाला गया है दोस्तों, recruitment of civil personnel in Indian navy 2020 at headquarter southern naval command Kochi. तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी ग्रुप सी की भर्ती है ये, और यहाँ पर जो आपकी पोस्ट हैं दोस्तों वो हैं, मैं आपके पोस्ट का नाम बता चुका हूँ। आपकी पे मैट्रिक्स बहुत अच्छी होगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपकी जो वैकेंसीज हैं वो थोड़ी सी कम है। यहाँ पर इंजन ड्राइवर के लिए दोस्तों एक वैकेंसी है, इंजन ड्राइवर सेकंड के लिए एक वैकेंसी है और इंजन ड्राइवर के लिए दो वैकेंसीज हैं, ठीक है। ग्रीसर के लिए एक वैकेंसी है जनरल कैटेगरी के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो टोटल वैकेंसीज हैं वो केवल पाँच वैकेंसीज हैं, ठीक है, सॉरी चार वैकेंसीज हैं। तो वैकेंसीज काफ़ी कम है, इसलिए आपको तैयारी बहुत अच्छी से करनी होगी। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।